हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम टाटा ग्रुप की एक दिग्गज कंपनी है जिसने अपने क्यू थ्री के नंबर हमें दिखाए हैं, मतलब नंबर अभी इतने दिखाए हैं कि हमने इतने करोड़ का बिजनेस किया है, ठीक है, खाली ये दिखाए हैं। और वो अगर देखें ना तो इतना शानदार दिखाया है। जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है ना, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर, वो अगर इस चीज़ को देख लेना तो वो इसके ऊपर फिदा हो जाए। मैं तो खरीदूंगा तो यही शेयर खरीदूंगा, वो ऐसा बोलने लगेगा। रिटेल इन्वेस्टर या बड़ा दिग्गज इन्वेस्टर, अगर वो एक लॉन्ग टर्म होगा, उसका पर्पस होगा तीन साल, पाँच साल, आठ साल या दस साल होल्ड करना, तो वो यही बोलेगा मैं तो इसी शेयर को खरीदूंगा क्योंकि ती-, क्यू थ्री में इतने नंबर उत-, अच्छे दिखाए हैं। अब मेन रिजल्ट में ये इससे कई गुना अच्छा रिजल्ट दिखाएगा, लेकिन शेयर की फिर भी पिटाई हो गई। क्यों हो गई? ओवर एक्सपेक्टेशन के हिसाब से। डीमार्ट की पिटाई क्यों हुई? इसी कारण हुई। बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व की पिटाई क्यों हुई? इसी कारण से हुई। ओवर एक्सपेक्टेशन, उनका एक्सपेक्टेशन था कि यार क्यू थ्री है, क्यू थ्री में बड़े-बड़े क्या होते हैं दोस्तों, फेस्टिवल आते हैं, फिर भी कंपनी की ग्रोथ इतनी हुई। अब क्षमता आप ये देखो, क्षमता ये है कि सौ करोड़ का बिजनेस करने की क्षमता है और सौ करोड़ में से बीस करोड़ प्रॉफिट बचाने की क्षमता है। अब आप उससे दो सौ करोड़ की बिजनेस करने की क्षमता रखोगे, पाँच पचास करोड़ का प्रॉफिट कमाने की क्षमता रखोगे, तो ऐसा थोड़ी वो करके दिखाएगा। आपका तो मुंह है, आप तो कुछ भी बोल दोगे, आप तो कुछ भी एक्सपेक्टेशन लगा लोगे, लेकिन करने पे तो और कुछ मालूम चलता है ना। कोई बोलता है मैं ये कर लूँगा, कोई बोलता है वो कर लूँगा, लेकिन करने जाता है जब दोनों में से कुछ भी नहीं होता है। तो यही चीज़ दोस्तों इन कंपनियों के साथ भी हो रही है और वो कंपनियां काफ़ी परेशान हैं, उनके SHARE HOLDER भी काफ़ी परेशान हैं। तो मैं आप लोगों से बोलना चाहूँगा, परेशान बिल्कुल भी ना हो। लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से अगर आपने इन कंपनियों को देखा है तो बढ़िया तरीके से होल्ड करके रखो। मार्केट भी आप देख सकते हैं डेढ़ परसेंट की तेजी दिखा रहा है, अठारह हज़ार एक सौ सत्रह पर अभी ट्रेड कर रहा है। क्यों कर रहा है? क्योंकि दोस्तों इनके जो बड़े-बड़े दिग्गज हैं, ठीक है, मार्केट के, जैसे रिलायंस, टी सी एच, आज वो मार्केट को बहुत अच्छे तरीके से सपोर्ट कर रहे हैं, जिसके लिए आप देखते हैं आगे और क्या बाजार के रिलेटेड अपडेट आता है। जैसा भी आएगा जरूर हम आपको कवर करेंगे ही। तो फटाफट से वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए सबसे पहले स्टॉक का परफॉर्मेंस देखते हैं। तो दोस्तों वो टाटा ग्रुप की जो दिग्गज कंपनी है उसका नाम है titan. titan ने बहुत पैसा कमा के दिया है और आज देख सकते हैं कि डेढ़ परसेंट की गिरावट के साथ अभी चौबीस सौ पंचानवे रुपये पर ट्रेड करा है। इसका प्रीवियस क्लोज था पच्चीस सौ अड़तीस रुपये, ओपन होता है पच्चीस सौ उनतीस रुपये पंचानवे पैसे, सेम प्राइस का हाई लगाता है और लो लगाता है चौबीस सौ सड़सठ रुपये अस्सी पैसे। देखिए क्यू थ्री के नंबर अभी मैं आपको दिखाऊंगा, आप लोगों ने पहले भी देख लिए तो कोई दिक्कत नहीं है। इतने अच्छे दिखाए हैं कि आपको ऐसा एक्सपेक्टेशन हो रहा था कि ये चार पाँच परसेंट आज भागेगा, लेकिन दोस्तों वो गिर गया। क्यों? क्योंकि ओवर एक्सपेक्टेशन, बड़े-बड़े दिग्गज एनालिसिस एक्सपर्ट ओवर एक्सपेक्टेशन लगा के बैठे थे और उन्होंने स्टॉक को पूरा खराब कर दिया। दो लाख बाईस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, पीई अर्निंग रेशियो भी बढ़िया है, डिविडेंड यील्ड भी बढ़िया है। साथ में बावन बिग का ही बावन बिग का लो देखें और उसके साथ ही ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखें, कितना शानदार हमें देखने को मिलता है। अब देखिए यहाँ पर भी वही लिखा है, Titan share on the down. Down क्यों हो गया दोस्तों? क्योंकि यहाँ पर जो एक्सपेक्टेशन है वो दोस्तों फेल हो गई। क्यू थ्री की जो ग्रोथ है वो फेल हो गई, यहाँ पर यह बताया जा रहा है। अब मैं आपको दिखा रहा हूँ एक टारगेट जो कि प्रभुदास लीलाधर जी ने दिया है अट्ठाईस सौ पिचहत्तर का, ठीक है। चलो ठीक है, ये सब बात हो गई। अब इसके ऑफिशियली पीडीएफ के ऊपर चलते हैं और वहाँ पर ओरिजिनल डाटा देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं titan का जो ऑफिशियली पीडीएफ है वो हमने डाउनलोड किया है और ये छः जनवरी का पीडीएफ है, ठीक है। एनएससी बीएसई दोनों को सौंपा गया है, क्वार्टरली अपडेट दिया गया है, सब्जेक्ट में लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। और चलते हैं सीधे दोस्तों अपने मेन काम के ऊपर। ये देखिए सभी सेगमेंट दिए हैं, सभी सेगमेंट के साथ ग्रोथ दिया है क्यू थ्री का, ठीक है। और क्यू थ्री के साथ दोस्तों कितने नए स्टोर ओपन हुए हैं इस क्यू में, वो, वो टोटल स्टोरों की संख्या। तो सबसे पहला सेगमेंट है ज्वेलरी, जिसका बिजनेस चलाता है तनिष्क। काफ़ी बड़ा बिजनेस हमें ये देखने को मिलता है। और दोस्तों ये जो ज्वेलरी है ये दोस्तों मतलब दिल की धड़कन है titan की, ठीक है। उसमें 11% की ग्रोथ है इस क्यू में, ठीक है। इस क्यू में 11% की ग्रोथ है सालाना तौर पर कंपेयर करने में, ठीक है। और उन्होंने 22 नए स्टोर ओपन किए हैं इन तीन महीने में, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर में। और टोटल स्टोरों की संख्या 510 हो चुकी है ज्वेलरी की, ठीक है। अब वॉचेस की मैं बात कर लेता हूँ। वॉचेस में 14% की दोस्तों यहाँ पर जंप है इस क्यू में, लास्ट ईयर के क्यू से कंपेयर करने में, ठीक है। 48 स्टोर उन्होंने ओपन किए हैं और टोटल स्टोरों की जो संख्या है वो नौ सौ तिरपन हो चुकी है। फिर ई केयर की मैं बात करता हूँ, उसमें 10% की ग्रोथ है, ठीक है। उसके 36 स्टोर ओपन हुए हैं, आप देख सकते हैं 36 स्टोर ओपन हुए हैं, उसके टोटल स्टोरों की संख्या आठ सौ तिरसठ हो गई है, ठीक है। फिर दूसरा जो बिजनेस है उसमें 75% की ग्रोथ है, 75% की, ठीक है। उसके नए स्टोर ओपन हुए हैं 5 इस क्यू में और पूरे टोटल मिला के 36 स्टोर हो चुके हैं। तो मतलब टोटल, टोटल जो ग्रोथ है दोस्तों क्यू थ्री में सब बिजनेसों की मिला के एक एवरेज प्राइस वो 12% की है, ठीक है। 111 नए स्टोर ओपन किए हैं टोटल बिजनेसों के, और टोटल बिजनेस के दोस्तों जो टोटल स्टोर है उनकी जो संख्या है वो हो चुकी है दोस्तों तेईस सौ बासठ, ठीक है। फिर ये, ये बिजनेस तो आप छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है इन्होंने में, आप देख सकते हैं। अब आप मुझे बताइए कि यहाँ पर आपको क्या गड़बड़ी दिख रही है। जो ग्रोथ चाहिए थी बिजनेस में वो हमें मिली। हमको लॉन्ग टर्म में क्या होना, लॉन्ग टर्म में ये होना कि कंपनी का बिजनेस चलना चाहिए, बिजनेस चलना चाहिए। हर तीन महीने में कंपनी प्रॉफिट कमाना चाहिए, हर तीन महीने में कंपनी का बिजनेस आगे बढ़ना चाहिए। हम ओवर एक्सपेक्टेशन नहीं रखते हैं, हम ओवर एक्सपेक्टेशन नहीं रखते हैं कि इस बार तो 10 करोड़ सेल्स होना ही मतलब होना, हमको दोस्तों अगर पाँच करोड़ भी सेल्स हो गई कंपनी की, जो सालाना तौर पे या क्यू वन क्यू बेसिस पर कंपेयर करने पे ज़्यादा है, तो हमारे लिए अच्छी बात है। लेकिन जो एक्सपर्ट है वो क्या एक्सपेक्टेशन लगाते हैं, हम तो दस ही करोड़ का मान रहे हैं कि दस करोड़ सेल होना तो दस करोड़ ही होना, अगर इससे नीचे हुई तो पिटाई करवा देंगे, ऊपर रही तो दोस्तों इसका स्वागत करवा देंगे। ऐसा ही होता है। अब ज्वेलरी का बिजनेस देखिए, ज्वेलरी का जो बिजनेस है वो हमारे देश में तो चल ही रहा है, अब यूएसए में भी पहुंच चुका है। यूएसए में भी दिसंबर में उन्होंने स्टोर ओपन किए हैं और लगभग वहां पर स्टोरों की जो संख्या है वो छः हो गई है। ठीक है, आप देख सकते हैं दुबई, अबू धाबी, यूएसए, इतनी जगह ज्वेलरी का जो बिजनेस है चल रहा है। और ये दोस्तों क्या है, दिल है, ये दिल हमें देखने को मिलता है इनके बिजनेस का। वॉचेस में भी उसी प्रकार से हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है, लेकिन परेशानी कहाँ पर आ रही है, मार्केट में एक्सपेक्टेशन बैठे हैं जो एक्सपेक्ट लगा, एक्सपेक्ट करते हैं, अनुमान लगाते हैं। अब यही दोस्तों क्यू थ्री में भी देखने को मिलेगा कि कंपनी ने क्यू थ्री में नंबर का अनुमान दिखा दिया कि इतना इतना बिजनेस हुआ, तो अब ओवर एक्सपेक्टेशन करके बैठेंगे बड़े-बड़े इन्वेस्टर, बड़े-बड़े एक्सपर्ट कि हाँ कंपनी दोस्तों नेट प्रॉफिट जो है वो दस करोड़ का ही निकालेगी, और कंपनी ने गलती से नौ करोड़ का निकाल दिया तो भरपूर पिटाई करेंगे, और कंपनी ने अगर ग्यारह करोड़ निकाल दिया तो भरपूर उसका स्वागत करेंगे। अब कंपनी जाए तो कहाँ पर जाए, बिजनेस करे या दोस्तों इन, इन, इनके लिए बिजनेस करे। लेकिन दोस्तों हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है तो हमें कंपनी की ग्रोथ से मतलब होना चाहिए कि कंपनी हर छः महीने में, हर तीन महीने में, हर साल भर में क्या बिजनेस कर रही है। क्योंकि दोस्तों अगर हम इनके जैसे एक्सपेक्टेशन के पीछे भागेंगे तो हम कभी भी मार्केट में इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाएंगे। और titan बहुत पुरानी कंपनी है, ठीक है, डिमांड को देखते हुए उसने विदेश में भी दोस्तों अपने स्टोर ओपन कर दी है, तो वहाँ से भी फ्यूचर में इसको रेवेन्यू तो ज़रूर मिलेगा ही। तो titan को अगर आपने इग्नोर किया तो मार्केट भी आपको इग्नोर कर देगा। अगर आपको लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट करना है titan के लिए तो भरपूर मात्रा में आप कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं titan उन्नीस सौ चौरासी से चल रही है, ठीक है, देख सकते हैं ज्वेलरी, ज्वेलरी से लगभग नब्बे परसेंट का रेवेन्यू आता है कंपनी को। पी अर्निंग रेशियो देख सकते हैं, ठीक है, पी अर्निंग रेशियो के साथ ही आप रिटर्न ऑन एम्प्लॉय देखिए कितना शानदार है, इक्कीस दशमलव चार परसेंट, रिटर्न ऑन इक्विटी भी छब्बीस दशमलव चार परसेंट से ज़्यादा का है। उसके साथ ही कंपनी दोस्तों हमें यहाँ पर काफ़ी अच्छा बिजनेस करते दिख रही है, बहुत सारे ज्वेलरी वाली बिजनेस है लेकिन titan टॉप पर है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं सितंबर क्यू में कंपनी ने नौ हज़ार एक सौ तिरसठ करोड़ की सेल्स की थी, जो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे खतरनाक थी, लेकिन क्यू ऑन क्यू बेसिस पे महंगाई के कारण थोड़ी कम थी। लेकिन प्रॉफिट आप देख सकते हैं, प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी धांसू और क्यू ऑन क्यू बेसिस पे भी। कंपनी ने सेल्स भले ही कम की थी लेकिन प्रॉफिट अच्छी तरीके से मैनेज किया था। अच्छी कंपनी की, ठीक है, एक क्वालिटी वाली कंपनी की यही खासियत होती है। नहीं तो छोटी कंपनियां सेल्स बढ़ाने के चक्कर में, रेवेन्यू बढ़ाने के चक्कर में इतना खर्चा कर देती है कि उनको पता ही नहीं चलता है, फिर बाद में पता चलता है कि ऐसा हो गया है।
उसके साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 2014 की मैं बात करता हूँ, 2014 में 11,000 करोड़ के समथिंग की सेल्स थी, आज वही सेल्स लगभग 29,000 करोड़ के पास आ गई है। आप देख सकते हैं कितनी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। सात से 735 करोड़ का प्रॉफिट था, आज वो प्रॉफिट 2200 करोड़ पे आ गया है। अब परसेंटेज वाइज भी आप देख लीजिए, 40% की तेज़ी से सेल्स बढ़ रहा है, प्रॉफिट जो है वो 81% की तेज़ी से बढ़ रहा है। उसके साथ ही शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको देखने को मिलेगा प्रमोटर्स का स्टेक, एफआईआई का, डीआईआई का, गवर्नमेंट, सब धड़ल्ले से स्टेक यहाँ पर खरीद रहे हैं। और बेच कौन रहा है? रिटेल इन्वेस्टर, जिसको बिल्कुल भी समझ नहीं होती है। आज स्टॉक गिर गया मतलब माल बेच के निकल जाओ, क्यू थ्री का नंबर खराब आने वाला है, कंपनी दोस्तों बेकार हो चुकी है, बस ये सोच के वो निकल जाता है। और इसका फ़ायदा कौन उठा लेते हैं? फॉरेन इन्वेस्टर, डोमेस्टिक इन्वेस्टर और दोस्तों गवर्नमेंट, ये इन्वेस्टमेंट करके फ़ायदा उठा लेते हैं। मतलब एक अच्छा इन्वेस्टर यहाँ पर ट्रेप हो जाता है, फंस जाता है। ठीक है, करूँ तो मैं क्या करूँ? तो मैं उनसे यही बोलूँगा, ठीक है, अगर आपको लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट करना है तो खरीदो, अभी खरीदो, जिसने ऊपर से खरीद के रखा है एवरेज मिला लो, ठीक है, लेकिन माल को बेचो बिल्कुल भी मत, ठीक है, बस यही हम बोलना चाहेंगे। और फिर आप वीडियो को क्लोज करते हैं तो आप वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो थैंक यू दोस्तों।